मित्रों, Credit Card लेने के लिए मिनिमम या मैक्सिमम कितनी CiBil Score आपके पास होना चाहिए, एक सवाल है, लोग पूछते हैं और लोगों को जवाब देना हमारा कर्तव्य है और हम जवाब देंगे भी, आपको बताएंगे भी। तो थोड़ा सा टाइम निकाल के इस वीडियो को पूरा देख लेना, काम का वीडियो होगा, और वीडियो को लाइक जरूर कर देना, मुझे सपोर्ट करना कि आपके सपोर्ट के बिना मैं कुछ भी नहीं हूँ। तो मित्रों, यहाँ पे आज हम बताएंगे कि आपका CiBil Score कितना होना चाहिए Credit Card लेने के लिए, और अगर आपका इतना CiBil होगा तो Credit Card आपको मिलने में दिक्कत नहीं होगी। चलिए बताते हैं, वीडियो को लाइक जरूर करना। मित्रों, यहाँ पे Credit Card लेने के लिए आपके पास जो CiBil Score की बात आती है तो आपको पता है कि 750 प्लस गुड कैटेगरी माना जाता है। अगर 750 प्लस अगर आपको गुड कैटेगरी है तो आपको कभी भी लोन Credit Card मिलने में दिक्कत नहीं होता है। और अगर आपका 750 प्लस के नीचे है तो गुड कैटेगरी नहीं माना जाएगा, क्योंकि वो गुड कैटेगरी के बीच का रहेगा। बट यहाँ पे आज के ज़माने में गुड बैड एक काम नहीं करेगा, काम करेगा गुड और एक्सलेंट। एक कब होगा, इसके लिए आपको 765 770 आपका CiBil Score और आपका एक्सपीरियंस जाना चाहिए। अगर आपका एक्सपीरियंस 800 के ऊपर है, आपका CIBIL trans union 765 770 है, तो आसानी से आपको Credit Card मिलेगा। कुछ साल पहले की बात है, तीन चार साल पहले की बात है, इतना चीटिंग फ्रॉड नहीं होता था। मतलब कि आपका CiBil अगर मान लो 750 है तो भी आपको आसानी से छोटा मोटा लिमिट मिल जाता था। अभी ये चीज़ें बिल्कुल ख़त्म हो गई, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा चीटिंग चल रहा है। आप नहीं कर रहे हो, अब आप लोग में से कुछ लोग कर रहे हैं। Credit Card मिल गया लो CiBil Score पे, एड्रेस कोई मिसमैचिंग है, कोई दिक्कत है, अगर हाई लिमिट मिल गया तो दिमाग में आता है गड़बड़ी करने का तरीका। इस लिमिट को लेके हम खा जाएं, बैठ जाएं, पे ना करें, और उन्हीं के चलते सारे कस्टमर परेशान होते हैं, सबके ऊपर दामे में दाग लगता है। आपको पता है 2022-23 में 4000 करोड़ लमसम ये आपका NPA चला गया था, बैंक का पैसा Credit Card को लेकर जो काफी ज्यादा लफड़ा हुआ था। तो यहाँ पे ये पैसा कैसे रिकवरी होगा? आपको पता है कि बैंक में जो पैसे FD करते हैं लोग, डिपॉजिट करते हैं, जमा करते हैं, इंटरेस्ट लेने के लिए सेविंग करते हैं, अब उसी पैसे को लोन के रूप में, Credit Card के रूप में आप तक पहुंचा जाएगा। बैंक उसी से कुछ इंटरेस्ट पाएगा और मतलब कि कस्टमर को भी देगा और कुछ अपना भी रखेगा। बट अगर आपने उसी में चीटिंग कर लिया तो बैंक क्या करेगा, क्योंकि बैंक हम लोग का है, क्योंकि उसमें पैसा जनता का है। तो मित्रों, यहाँ पे जो है आपका CiBil Score सबसे मायने रखता है। कितना? 770 765 अगर आपका है तो मिलने में दिक्कत नहीं होगी। अगर 750 है, 55 है तो Credit Card के लिए ट्राई मत करो। इससे आपको दिक्कत ये होगा कि जो आपने CIBIL Score अपना अर्जित किया है, बनाया है, अप्लाई करते ही और दिक्कत होगा और आपका क्रेडिट कार्ड डिक्लाइन हो गया तो और लो हो जाएगा। तो किसी की बातों में आके गलती ना करें, तो हमेशा एक्सीलेंट के बीच में रहें, उससे ऊपर तो कोई जा नहीं पाएगा। क्योंकि आपका CIBIL Score अगर 770 75 चला गया, 80 चला गया, तो एक्सीलेंट कैटेगरी में आप धीरे धीरे पहुंचना चालू कर देते हो। बट 800 के ऊपर जाओगे, 900 तो किसी का जल्दी होगा नहीं, आपको अच्छी तरह पता है। फिर भी अगर आप 800 के नीचे हो, बीच में हो, तो भी आपको मिलने का चांस रहेगा। तो इतनी CIBIL आपकी होनी जरूरी है और आपका एक फैक्स हाई मार्क भी आपका होना चाहिए। अगर उसमें भी 750 है, 700 है तो भी दिक्कत नहीं है, बट अगर आपका ट्रांसयूनियन CIBIL कम है तो आपको दिक्कत होगा, क्योंकि ये मेन चीजें है, प्राइवेट बैंक अधिकतर इसी को देता है। तो आपने जान लिया, समझ लिया, इस चीज को अपने दिमाग में जरूर नोट करना। वीडियो कैसा लगा लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब के बेल आइकन को ऑन कर देना।